अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं एकदम ठीक हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी एकदम ठीक होंगे। तो जी ये बेगैरत है ना जो डीडी दल्ला और ये छमिया, ये दोनों मतलब इतना ज़्यादा दिखावा कर रहे हैं ना, इतना ज़्यादा नमाज दिखा रहा है कि देखो हम नमाज पढ़ रहे हैं। बड़ा एहसान कर रहा है भाई तू नमाज पढ़ के, है ना, कितना बड़ा एहसान कर रहा है तू। वो बार तूने डेढ़ दो साल पहले चैलेंज लिया था पांच टाइम की नमाज का, वो तो तुझे याद नहीं रहा। अब तुझे याद आया है कि भाई हमें नमाज भी पढ़नी है और दिखाना है नमाज पढ़ के। अब ये इसके पीछे भी इसका ड्रामा है, क्योंकि जाहिर सी बात है सभी बोलेंगे ना कि इस्लाम को तुम, तुम लोग क्या सिर्फ चार शादियों के लिए याद करते हो, इस्लाम में तो नमाज भी पढ़ी जाती है, वो तो तुम लोग फॉलो करते नहीं हो। ये बात तो मैंने भी बोली थी। तो ये आ गया जा नमाज दिखाने के लिए कि मैं नमाज पढ़ रहा हूँ, मेरी बीवी नमाज पढ़ रही है, लेकिन रियल में ये लोग नमाज नहीं पढ़ रहे हैं, दिखावा कर रहे हैं लोगों को ये बात बोलने का मौका ना मिले इसके लिए। अब कोई बोलेगा ना कि इस्लाम में तो नमाज भी है कि नमाज पढ़ो, तो बोलेगा हम तो पढ़ते हैं, हम तो पढ़ रहे हैं, हमने तो दिखाए हैं। बस यही वजह से ना दिखावा कर रहे हैं ना कि लोग नमाज पढ़ रहे हैं, ठीक है, इतना ये लोग चालू है। खैर लेकिन इधर से एक बात तो मैं कहना चाहूंगी कि जो चीज़ फातिमा ने इतने सालों में नहीं करके दिखाई, छमिया ने भले ही दिखावे के लिए करके दिखा दी, दल्ले को जा नमाज पे बिठा दी, दिखावा ही करने के लिए, लेकिन बिठाई जरूर। फातिमा ऐसे ही तूने तेरा घर नहीं खराब किए, तेरी हरकतों से ही खराब हुआ है।
प्लीज़ यार इतना बैड कमेंट्स ना करें। आ, ये भी किसी की बेटी है, अगर आप लेडीज़ हैं, लेडीज़ ही लेडीज़ पर तनकीद कर रही है, ठीक है ना, इतना किसी के लिए बुरा भला नहीं बोलना चाहिए, ठीक है, एक लिमिट।
सबसे पहली बात कि ये भी किसी की बेटी है। अच्छा, तो सलमा किसी की बेटी नहीं थी, उसके बच्चे किसी के बेटी बेटा नहीं थे? फातिमा तुम्हारी बीवी किसी की बेटी नहीं है? जो जो औरतों के साथ में तू खेला है, उनसे पैसे लूट लूट के उनको तूने ब्लैकमेल किया, वो किसी की बेटियां नहीं थी? रिएक्शन वालों के ऊपर जो तू गंदी गंदी बातें करता है, तुझे ठंडा कर दूं, ये कर दूं, वो कर दूं, गालियां देता है, वो सब किसी की बेटियां नहीं है? खाली तेरी छमिया ही किसी की बेटी है ना? छमिया के टाइम पे तुझे याद आ जाता है कि ये भी किसी की बेटी है। वाह भाई वाह, ये तो बड़ा अच्छा दोगलापन है तेरा। और दूसरी बात कि औरत ही औरत पे तनकीद कर रही है, तो तुझे ये नहीं याद आया कि ये एक औरत होके एक औरत का घर खराब की तेरी छमिया ने? तब इसको याद नहीं आया था कि फातिमा भी एक औरत है? हम्म, तब तो तूने ये बात नहीं बोला।
जब तू सलमा को गंदा कर रहा था तब तुझे याद नहीं आया था कि पिटारा एक औरत होके औरत का घर खराब करके आई थी, तो मैं खुसरा बीच में क्यों कूदूं? दो साल तलक के मैं सलमा का खून क्यों पीऊं? तब भी तुझे याद नहीं आया था, अब तुझे सब याद आ गया कि एक औरत होके औरत पे तनकीद करते हैं, इतना नहीं करना चाहिए, एक बर्दाश्त होता है, एक लिमिट होती है। वो सारी लिमिट तुझे नहीं याद आई थी जब तू सलमा के ऊपर बैठ के बकवास करता था? हाँ? दो साल तलक के, अभी ये तकरीबन एक डेढ़ महीना हुआ होगा तूने बकवास बंद किया है, क्योंकि तू तो हनीमून पे है, तो तुझे हर जगह पे सिर्फ और सिर्फ छमिया नजर आ रही है। उसमें भी तू बीच बीच में रिएक्शन देता है, इसमें भी तू सलमा को घसीट के लाता है, तब तुझे ये सारे डायलॉग नहीं याद आते? जो औरतों के ऊपर तूने इतनी गलाजत बका तब भी तुझे नहीं याद आता, तो तू आया बड़ी बड़ी बातें करने वाला, छमिया के ही टाइम पे क्यों याद आ जाता है तुझे ये सब? और रही बात लिमिट की, तो पहले अपनी लिमिट देख, तूने तो जिंदगी की भी लिमिटें तोड़ दिया है, तोड़ फोड़ करके रख दिया है, तूने तो हर एक लिमिट क्रॉस कर दिया है। तू दूसरों को सिखाएगा कि कौन सी लिमिट में रह के किसको क्या बात करना चाहिए। वाह वाह वाह। अच्छा, इस वीडियो में बेगैरत कह रहा था कि मुझे एक मौका दे, आप लोग देखो तो सही कि मैं क्या करता हूँ क्या नहीं करता हूँ, ये घर भी खुश रहेगा वो घर भी खुश रहेगा, पहले ही आप इस तरह से जज करने लगते हो, सामने वाले बंदे को मौका तो देना चाहिए, तो मैं दोनों को खुश रखूंगा। तो ये सारी बातें गचुए डीडी दल्ले, ये सारी बातें पिटारा के टाइम पे कहाँ गई थी तेरी, जब तू खुद भी आके साजिद को गालियां देता था, गंदा करता था कि ये तो ये बड़ा गलत कर रहा है, ये तो वो बड़ा गलत कर रहा है, बल्कि उससे ज्यादा गलत तो तू कर रहा है। साजिद तो आज दिन तलक के इतने दिन तलक के कौसर के पास में रहने गया ही नहीं है, जितने दिन से तू चिपका हुआ है यहाँ पे घर जमाई बन के, साजिद तो इतने दिन कभी भी नहीं रहा दो साल में, फिर भी उसको इतनी तूने गालियां पड़वाया पिटारा के साथ मिलके, बराबर तूने उसका कंटेंट चलवाया, तो वो टाइम पे क्यों नहीं याद आया? तूने क्यों नहीं बोला कि नहीं भाई साजिद को गालियां मत दो, देखो तो सही वो पिटारा को खुश रखता है कि नहीं रखता है, दोनों को खुश रखता है कि नहीं रखता है। हाँ, यहाँ तो साफ नजर आता है कि कौसर को तो वो बिल्कुल भी उसका हक नहीं देता, बिल्कुल भी खुश नहीं रखता, ना कोई हुकूक पूरे करता है, ना ही तो उसको घर लेके दिया है, ना उसके साथ में टाइम स्पेंड करता है। फिर भी पिटारा को इतनी सिंपैथी जो मिल रही थी, रोना धोना उसका जो लगा हुआ था, तो तब तुझे ये सारे डायलॉग क्यों नहीं याद आए? हाँ, क्यों नहीं आके तू बोला कि भाई हाँ हमने देख लिए, साजिद तो पूरा पूरा पिटारा का कुत्ता बना हुआ है, तो चलो भाई कौसर को गालियां देना बंद कर दो और साजिद को भी छोड़ दो, उसको भी कुछ मत बोला करो, बल्कि पिटारा से सवाल करो कि तूने किस बात की सिंपैथी ली थी भाई। देख ले कि तू और छमिया कैसे रह रहे और साजिद और कौसर कैसे रहते हैं।
हाँ, पिटारा कहाँ पे है और तेरी बीवी कहाँ पे है? पिटारा के तो तुम लोग नौकर थे, बच्चे लेके आना, छोड़ के जाना, मार्केट लेके जाना, लेके आना, मार्केट ला के देना। तेरी बीवी तो अकेले जा रही है, बच्चे लेने भी जा रही है, छोड़ने भी जा रही है, मार्केट करने भी जा रही है। उसके पास तो नौकर थे तुम लोग, फिर भी तुम लोगों ने उसको इतनी सिंपैथी क्यों दिलाई थी? तो इन सब बातों का जवाब जरूर देना। दूसरों के ऊपर जब बातें करता है ना आके इतनी बड़ी बड़ी, तो पहले अपना जो पिछला दिन है ना वो याद कर कि तूने क्या क्या गंद मचाया था। बराबर अल्लाह ने तुझे उसी पॉइंट पे लाके पटका है कि तू इतनी बुरी तरह से जलील हो रहा है। ये सारी पिटारा की पोल पट्टियाँ एक तो खुल रही है, ऊपर से अल्लाह तुझे सजा दे रहा है उन सब चीजों के लिए। ऐसा नहीं है कि तेरे घर में किसी का हुआ है और तू बात कर रहा है तो हम तेरे पे सवाल उठा रहे, तू खुद वही गंद कर रहा है। बल्कि गोंचुआ ने तो कुछ भी नहीं किया, दो साल में हमने कभी नहीं देखे गोंचुआ को तेरे ऐसी गंदगी करते हुए, तेरे ऐसी हरकत करते हुए, कौसर से चिपक के रहते हुए, उसको उसका हक देते हुए। तू तो उससे ज्यादा कर रहा है, दस गुना, दस, मैं तो बोलती हूँ हजारों गुना ज्यादा कर रहा है। तुझे तो तेरे बच्चे भी नहीं नजर आ रहे। तू ही था ना वो डायलॉग मारने वाला कि पहला हक तो क- इसका होता है, पिटारा का होता है, पहले यहाँ पे बच्चों को देखना चाहिए, वहाँ पे नहीं जाना चाहिए, वो रोक लेंगी, वो वहाँ पे उसको कैद करके रख लेंगी, वो सिखा पढ़ा लेंगी, ये सारे तेरे डायलॉग होते थे ना। तो अब खुद के लिए टाइम क्यों मांग रहा है, क्यों बोल रहा है कि देखो तो सही मैं दोनों को हक देता हूँ कि नहीं देता हूँ। वाह भाई वाह, हम करे तो डिस्को और तुम करे तो मुजरा, वो वाला हिसाब है तेरा। तेरे लिए मौका देना चाहिए और घोंचू के लिए गालियाँ। वाह वाह वाह, बजाओ नीचे तालियाँ।
मैं फिर यही बोलूँगा, मैंने गलत नहीं किया, मैंने निकाह किया है।
तूने गलत नहीं किया, तूने निकाह किया तो पिटारा ने तो जेड किया था, उसने गलत किया था, है ना? ये बात तो तू मानता है ना कि पिटारा ने तो गलत किया था, तो फिर गलत का सपोर्ट तूने क्यों किया था? इस बात का जवाब दे आके, ठीक है? तूने क्यों उसका सपोर्ट किया था? तू गलत कौन किया था? पिटारा ने किया था। किसके साथ किया था? असगर के साथ किया था। तूने किसको गंदा किया दो साल बैठ के? सलमा को, जिसकी कोई गलती नहीं थी, उसके साथ में जुल्म हुआ था, फिर भी तूने उसको बैठ के गलत किया है ना। उसको बैठ के तूने इतना गंदा किया, उसको ट्रोल किया, और अब जब तेरे पे बात आई तो तूने गलत नहीं किया, निकाह किया। दूसरी बात के निकाह तो गोंचू ने भी किया था, गोंचू ने क्या गलत किया था फिर? गोंचू ने भी तो निकाह ही किया था ना। तेरी बात आई तो तूने निकाह किया है, कुछ गलत नहीं किया है। और जब गोंचू की बात आई थी तो गोंचू ने गलत किया था दूसरी शादी करके, जबकि तुम लोगों के पूरे टब्बर में सबकी तीन से ज्यादा शादियाँ हैं।
लेकिन तुम लोगों को गोंचू गलत लग रहा था, क्यों? क्योंकि पिटारा को डॉलर जो छापने थे। अब तुम्हारी बारी आई तो तुमने गलत नहीं किया है। इसको बोलते हैं मकाफाते अमल। अल्लाह तुमको यहाँ का यहीं दे रहा है, देख लो। आज वो घोंचू की जगह तू खड़ा हुआ है और जब तुझे चपले और जूते पड़ रहे हैं ना, तो तू बोल रहा है तूने गलत नहीं किया, जबकि घोंचू ने तो आज तक के आके उफ करके नहीं बोला है कि मैंने निकाह किया हूँ, मुझे क्यों गालियां देते हो, क्यों मेरी बीवी कौसर को गालियां देते हो। आज तक के उसने मुंह नहीं खोला। किसके वजह से? पिटारा के वजह से, क्योंकि एक जल्लाद औरत है वो, एक मार कूट करने वाली घटिया औरत है वो, इसके लिए। और तू जल्लाद है तभी तू तेरी बीवी का मुंह बंद करके बैठा है, लोगों के ऊपर तनकीद करते और तेरे ऊपर बात ना की जाए। वाह वाह वाह, बड़ा नेक है तू।
ठीक है ना। और आप लोग, आप लोग अपनी राय का इजहार करते हैं, ठीक है, वो भी आप फातिमा की साइड लेते हैं तो वो भी तो मेरी फैमिली है, खैर ये तो नहीं है कि वो फैमिली नहीं है, उनकी फेवर।
और पता है आप लोगों को ये क्या कह रहा है कि आप लोग जिसको गंदा कर रहे हो, जिसके ऊपर तनकीद कर रहे हो, वो भी तो मेरी फैमिली है ना। अच्छा, तो कौसर फैमिली नहीं थी? हाँ, जिसको बैठ के तू सलमा को गंदा कर रहा था वो फैमिली नहीं थी? नैना के टाइम पे तू भूल जाता है कि नैना भी तो तेरी फैमिली, बल्कि तेरी तो सगी बहन है वो, या सगी नहीं है, मुझे लगता है कि सगी नहीं है, कोई और बाप से है वो, और तू कोई और बाप से है ना, तू हराम का कहीं से पैदा हुआ है और नैना अपने बाप की बेटी है, तभी तुझे नैना नहीं याद आती है, तुझे सलमा नहीं याद आई, तुझे कौसर नहीं याद आई, है ना। वो जो तेरी मामी है, क्या नाम है, झाड़ू वाली चुड़ैल, वो तुझे नहीं याद आती कि वो भी तेरी फैमिली है। कल की आई हुई छमिया याद आ जाती है तुझे कि ये भी तेरी फैमिली है, तो इसको ट्रोल ना करो, इसको कुछ ना बोलो। अच्छा जी, तो ये कह रहा है कि जो आप लोग इतना ट्रोल कर रहे हो, इतनी बातें कर रहे हो, तो आप लोगों को सोचना चाहिए बंदा डिप्रेशन में ना चला जाए, या मैं अपने आप को अगर कुछ कर लूंगा तो ये दोनों फैमिली को कौन देखेगा। तो ये सारी बातें तुझे दो साल तलक के नहीं याद आई, जब तू सलमा के लिए इतना गंद, इतना डेली का गंद बकता था, और गोचू के पीछे लग के तुम लोग कौसर को जो बद्दुआएं दिलाते थे, गालियां दिलाते थे, तब भी तुझे याद नहीं आया कि हम लोग जो इतना पीछे पड़े रहते हैं सलमा के, कौसर के, तो अगर उन लोगों को डिप्रेशन हो जाता है या उन लोग अपना खुद की जान का कुछ कर लेते हैं तो उनकी फैमिलियों को कौन संभालेगा। ये तुझे वो टाइम पे क्यों नहीं याद आया? जब भी तेरी छमिया की बात आती है तो तुझे याद आ जाता है कि भाई मेरी फैमिली कौन संभालेगा। तुम लोगों को शर्म आनी चाहिए, तुम लोग मेरे को ट्रोल कर रहे हो तो हम लोग तो डिप्रेशन में चले जाएंगे। वाह, अच्छे दोगले बने हैं तेरे। ये बनता है मर्द और औरत को इतना ट्रोल किया, इतना ट्रोल किया, और वो दो साल तलक के मजबूती से खड़ी रही।
एक लफ्ज उसने आके इसको जवाब नहीं दी और इसकी बारी आई तो ये पूरा बायला बन गया कि मैं तो कुछ कर लूंगा, मैं तो डिप्रेशन में चला जाऊंगा। कितना दोगला है ना, कितना दोगला आदमी है ये। जबकि अभी तक के इसकी ट्रोलिंग तो सही से शुरू भी नहीं हुई है, अभी तो शुरू होगी। तू कराची तो जा, जब तेरी ट्रोलिंग शुरू होगी तब तुझे तेरी औकात पता चलेंगी। अभी तो कुछ नहीं शुरू हुई है, अभी तो तू हनीमून मना रहा है ना, घर जमाई।
सोफे पर बैठकर, क्योंकि मेरे जो है ना क्या कहते हैं नाखून में
अच्छा, सुबह में दिखा रहा था कि मैं नमाज पढ़ रहा हूँ और शाम को दिखा रहा है कि मैं सोफे पे बैठ के नमाज पढ़ रहा हूँ क्योंकि नाखून सड़ गए। सुबह में अच्छे थे इसके नाखून, शाम को सड़ गए। अभी तो तेरे सिर्फ नाखून सड़े हैं, टेंशन मत ले, तू ऊपर से नीचे तलक सड़ के मरेगा। जिस तरह से तूने हाय बदुआएं लिया है ना इतनों की, तू सड़ के मरेगा। बाकी एक्टिंग करनी थी भाई नमाज की, सोचा कहाँ नीचे बैठ के एक्टिंग करूँ, चलो तुम मेरे पैर के पास में जा नमाज रख दो तो मैं दो मिनट की क्लिप बना के एक्टिंग कर लूंगा। तो वही एक्टिंग थी भाई इसकी, कोई नमाज नहीं पढ़ रहा है, ड्रामे कर रहा है सिंपैथी गेन करने के लिए। पिटारा नहीं करती थी शुरू में, सेम वही।
फातिमा अमल है ऐशा के साथ ये वो, तो फातिमा बेटा आपके साथ होगा ये वो, तो ऐसा कुछ नहीं है।
लो भाई देख लो, खुद ही बता रहा है कि ऐसा कुछ भी नहीं है, कोई मकाफाते अमल नहीं हुआ है, कुछ नहीं हुआ है। इसका मतलब क्या है कि फातिमा और ये mile huye हैं, है ना, दोनों जने mile huye हैं, दोनों जने मिल के ये गेम खेल रहे हैं। बाकी गेम बहुत बड़ी है, बहुत बड़े अमाउंट की गेम है। इंशाल्लाह अगली वीडियो में या उसके बाद वाली वीडियो में ज़रूर बताऊंगी, तो वीडियो ज़रूर देखना आप लोग। बाकी फातिमा की सपोर्ट में बात कर रहा है, क्या बात है, हम्म, करना बनता है ना, क्योंकि जाहिर सी बात है mile huye हैं तो फातिमा की ट्रोलिंग भी नहीं सुनेगा। सही है, अच्छा है। वैसे लोटा मामू को अच्छी चप्पल पड़ गई, बेशरम गया था इसके नक-, निकाह में शादी करवाने के लिए, देख ले तेरे मुंह पे चपेड़ मार दिया। फिर ये मुच्चड़ को भी ये कर रहा था क्लियर कि वो तो सिर्फ गाड़ी देने के लिए आया था, वो तो निकाह में नहीं आया था। तो तेरे बोलने से क्या होता है, तू एक नंबर का झूठा फ्रॉड आदमी है। तूने दस बार बयान दिया था कि तू तो नहीं शरीक करेगा शादी, तू तो नहीं करेगा, है ना, तू तो बच्चों की जिंदगी देख रहा है, तेरे तो छोटे छोटे बच्चे हैं, दुनिया भर की तूने किया था, उसके बाद में शादी तो कर लिया ना तूने, तो बहन बोला था इसको, ये छमिया के साथ जो तू सो रहा है, सुहाग रात मना रहा है, रोज हनीमून मना रहा है, इसको तूने बहन बोला था, कलमा पढ़ा था, तो तेरे को क्या लगता है कि तेरे बोलने से, तेरे ये बयानबाजी से कि वो नहीं था निकाह में, मान जाएंगी ऑडियंस? अरे तू कितना बड़ा झूठा है ना, सबको पता है। बल्कि तू तो, मुझे तो हाँ इसकी एक बात करनी थी यार, अच्छा याद आया, क्या बात है, तू तो बड़ा शेर बनता था और कमेंट बंद करके रखा है, फट गई।
वाह, अभी से? अभी तो कराची जाएगा तब जाके ऑडियंस सही वाला फाड़ेंगी तेरे को। अभी तो फट गई दोनों जने, कमेंट बॉक्स बंद करके रखे। वाह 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 वाह, क्या शेर है, वाह। बाकी तेरे बोलने से कोई नहीं मानेगा क्योंकि ये बात प्रूफ हो चुकी है कि लोटा भी था, चुबीना भी थी, चुबीना को भी तू क्लियर कर रहा था ना। हम्म, चुबीना भी थी और वो मुच्छड़ बेगैरत भी था और भी बहुत सारे लोग थे जो आहिस्ते आहिस्ते करके अल्लाह सामने लाएगा उन लोगों को। मुझे तो दो तीन जने के नाम पता चल गए हैं, लेकिन अल्लाह लाएगा सामने, टेंशन मत ले। बाकी तेरे बोलने से कुछ नहीं होता है, तू बोला ही मत कर, तू एक नंबर का झूठा और फ्रॉड आदमी है। अच्छा, नज्जो को और <clears throat> Ayesha को भी धमकी दे रहा था कि फातिमा के ऊपर बात करने की ज़रूरत नहीं है। बड़ी तुझे फातिमा की दर्द लग रहा है। जब फातिमा को बच्चों को छोड़ के दूसरी शादी कर रहा था तब तुझे फातिमा का दर्द नहीं लगा था? अभी कितने दिन हो गए तू यहाँ पे छमिया के बगल में घुस के बैठा हुआ है। फातिमा बच्चों को गोद में लेके जाती है आती है बाजार और पता नहीं स्कूल ट्यूशन, तब तुझे तरस नहीं आ रहा फातिमा पे? अब यहाँ पे आके जानबूझ के फातिमा की तरफ से बोलना भी तो है ना। क्यों बोलना है? क्योंकि ऑडियंस को लगे कि नहीं भाई ये तो फातिमा से बड़ा प्यार करता है, फिर ऑडियंस तेरे को गालियां कम दे, है ना, इसके लिए तू ये सारा कुछ कर रहा है, फातिमा की हमदर्दी दिखा रहा है और नज्जो को और आयशा को धमकियां दे रहा है, फिर मैं छोड़ूंगा नहीं, मैं ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा। अरे चल, ये मुंह और मसूर की दाल मनुस।
जरदा बाजी को कुछ आग लगी हुई है, उनके लिए मैं कुछ बोलना नहीं चाहता, लेकिन उनको कुछ ज़्यादा आग लगी हुई है। उन्होंने सनिया के लिए बोला कि इसको ट्यूमर कैंसर है तो ये जल्दी चली जाएगी,
आज पछता रहे होंगे वो लोग जो इसे भाई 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 कह के इसके पैनलों पे भाग भाग के जाते थे, तो इसको अपने पैनलों पे सजा सजा के बिठाते थे। खैर क्या ही कर सकते हैं, जैसा बोएंगे वैसा ही तो काटेंगे ना। वो बोलते हैं ना, बीज बोया बबूल का तो फल कहाँ से पाओगे। तो उन लोगों ने ही तो इनको सर पे चढ़ाया है। तो देखो बैठ के उसके बारे में क्या क्या नहीं बोला इसने, बहुत बकवास की है भाई। वीडियो जाके अभी पे देख लेना, ठीक है। तो इसने इतनी जो बकवास की है, धमकी दी है, किस बात के लिए कि उसको कैंसर है, जल्दी मर जाएंगी, तो बिल्कुल मरेंगी। जैसे आसिम को मारी है वैसे खुद भी तो मरेंगी ना, तू भी मरेगा, सड़ सड़ के मरेंगे दोनों जने, कुत्ते की तरह मरेंगे सड़ के, क्योंकि तुम लोगों ने किसी की जान ली है, ठीक है। सिर्फ ये घर खराब करने वाला काम नहीं किए तुम लोगों ने, तुम लोगों ने एक जीते जाते जागते बंदे को दुनिया से उठवा दिया है। तो तुम लोगों का भी तो होगा ना मकाफाते अमल। तो तुझे बड़ी मिर्ची लग रही है कि इसको क्यों बोल दिए कि ये मर जाएंगी, नहीं ये कयामत के कौवे उड़ाएंगी, बेशरम कहीं का।
है ना। अल्लाह करे तुम्हें ये बीमारी लगे और तुम इस बीमारी में मुब्तला।
फिर तो।
हाँ, डीडी की इस बात के ऊपर नीचे आमीन ज़रूर लिखना कि बिल्कुल इसको बीमारी लगना चाहिए, इस बीमारी में ये मुब्तला होना चाहिए और सड़ सड़ के मरना चाहिए। ये बात तो सही है, क्योंकि कल जो हुआ है उसके ऊपर खुश होना, नैना की हालात के ऊपर खुश होना और गंदी गंदी बातें करना, तो अल्लाह इनके ऊपर वो दिन लाए और ये लोग सड़ सड़ के मरे, ऐसी बीमारियां इनको हो कि इनको कोई पानी पिलाने वाला ना हो और इनको कीड़े पड़े और मरे ये लोग। जिन जिन लोगों ने इन गंदे इंसानों का सपोर्ट किए हैं, साथ दिए हैं, उनका भी यही हाल होगा और इंशाअल्लाह इनका भी यही हाल होगा। और जिसको ये बदुआ दे रहा है ना, उसको तो बिल्कुल लगेंगी, इंशाअल्लाह लगेंगी। जो हालात के ऊपर इंसान की रूह कांप जाती है, वो हालात देख के वो बंदी खुश हो रही थी, तो अल्लाह उसको वो हालात से ज़रूर गुजारे। आमीन सुम्मा आमीन। और रही बात छमिया की, तो छमिया तू भी रेडी रहे, क्योंकि ते जो हाल आयशा का हुआ है, जो हाल फातिमा का हुआ है, तेरा भी ज़रूर होगा। आ, फातिमा को देखी थी ना कैसे कैमरा पकड़ पकड़ के बैठी रहती थी, तो सेम तू भी वैसी कर रही है, कैमरा पकड़ पकड़ के बैठ रही है और ये जो रिएक्शन दे रहा है दूसरों के ऊपर तू इंजॉय कर रही है। तो वो वक्त भी ज़रूर आएगा जब ये तेरे को धोखा दे के किसी और के पास बैठेगा और कोई और इसका कैमरा पकड़ेंगी, ठीक है। और इसी तरह से तेरे साथ में भी जाती करेगा ये, और बहुत जल्दी आएगा इंशाल्लाह। फातिमा का पाँच छः साल में आया था, तेरा डेढ़ दो या ढाई साल में आ जाएगा इंशाल्लाह। अगर वाईटी पे रहे तो सब देखेंगे, तेरा हाल तो फातिमा और आयशा से भी ज़्यादा बदतर होगा, ना तू दीन की रहेंगी ना दुनिया की। तो चले इस वीडियो को मैं यहीं पे एंड करती हूँ। वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आएंगी तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।